दोस्तों, सुपरस्टार Allu Arjun की फिल्म Pushpa को रिलीज हुए आज सिनेमाघरों में दसवां दिन चल रहा है और फिल्म सिनेमाघरों में खूब धूम मचा रही है। लेकिन दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुपरस्टार Yash की फिल्म केजीएफ चैप्टर वन, जो कि साल 2018 में रिलीज हुई थी और अभी हाल ही में रिलीज हुई Allu Arjun की फिल्म Pushpa. इन दोनों फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में हम बात करेंगे और नजर डालेंगे दोनों फिल्मों के पहले दस दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में और आपको बताएंगे कि पहले दस दिनों में केजीएफ चैप्टर वन या फिर Pushpa, इन दोनों फिल्मों ने किस फिल्म ने ज़्यादा कलेक्शन किया है। और साथ ही साथ बात करेंगे हम हिंदी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की भी और पूरे इंडिया में कितना कितना कलेक्शन किया है ये भी आपको बताएंगे। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं Pushpa फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की। तो दोस्तों, Pushpa फिल्म ने अपने पहले ही दिन इंडिया में लगभग 45 करोड़ रुपए की शानदार ओपनिंग की थी। और अगर बात करें हिंदी की, तो हिंदी में अपने पहले ही दिन लगभग तीन करोड़ तीस लाख रुपए की बेहतरीन ओपनिंग की थी और फिल्म Pushpa ने अपने पहले ही दिन हिंदी कलेक्शन में केजीएफ चैप्टर वन और बाहुबली जैसी फिल्मों को पीछे छोड़ दिया था। अब दोस्तों, अगर हम बात करें फिल्म के world wide box office collection की, तो Pushpa फिल्म ने अपने पहले ही दिन पूरे वर्ल्ड में लगभग इकहत्तर करोड़ रुपए की कमाई की थी। अब चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं हम पूरे हफ्ते की, यानी कि सात दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की। तो सात दिनों में Pushpa फिल्म ने एक सौ बावन करोड़ रुपए कमाए हैं इंडिया में। और हिंदी की अगर बात करें तो हिंदी में इस फिल्म ने सत्ताईस करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया था आ, सात दिनों में। अब आठवें दिन फिल्म ने जबरदस्त कलेक्शन करते हुए पूरे इंडिया में लगभग छह करोड़ रुपए की कमाई की है और हिंदी में इस फिल्म ने कमाए हैं लगभग दो करोड़ चालीस लाख रुपए। तो आठ दिनों में Pushpa फिल्म का जो बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है इंडिया में हो गया है लगभग एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए और हिंदी में ये फिल्म कमा चुकी है लगभग उनतीस करोड़ चालीस लाख रुपए। अब दोस्तों नौवें दिन की अगर बात करें हम सैटरडे की, तो जबरदस्त कलेक्शन करने में ये फिल्म कामयाब हुई है। दस करोड़ रुपए कमाए हैं इस फिल्म ने इंडिया में और फिल्म का इंडिया में टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन एक सौ अड़सठ करोड़ रुपए हो चुका है नौ दिनों का सैटरडे तक का। और फिल्म ने हिंदी में लगभग तीन करोड़ रुपए की कमाई की है और फिल्म का लगभग उनतीस उनतीस करोड़ चालीस लाख रुपए बॉक्स ऑफिस कलेक्शन था आठ दिनों का। तो यहाँ पे तैंतीस करोड़ रुपए के आसपास बॉक्स ऑफिस कलेक्शन हो चुका है नौ दिनों का Pushpa फिल्म का हिंदी में। अब यहाँ पे अगर दसवें दिन की बात करें संडे की, तो संडे में फिल्म ने बहुत ही ज़बरदस्त कलेक्शन करते हुए लगभग चौदह करोड़ रुपए की कमाई की है इंडिया में और फिल्म का जो बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो लगभग एक सौ अस्सी करोड़ रुपए के पास हो चुका है। और अगर बात करें हिंदी की, तो हिंदी में चार करोड़ रुपए फिल्म ने कमाए हैं, जो कि आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस है। और फिल्म का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन हो चुका है लगभग छत्तीस करोड़ रुपए हिंदी में और ये बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है।
चलिए दोस्तों, अब अगर हम बात करें सुपरस्टार Yash की फिल्म KGF चैप्टर 1 के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो फिल्म ने अपने पहले ही दिन KGF चैप्टर 1 ने इंडिया में लगभग 22 करोड़ रुपए की बेहतरीन ओपनिंग की थी। और अगर बात करें हम हिंदी के कलेक्शन की, तो हिंदी में 2 करोड़ 70 लाख रुपए की कमाई की थी फिल्म KGF चैप्टर 1 ने, जो कि काफ़ी बेहतर आप कह सकते हैं साल 2018 में। चलिए अब पूरे हफ्ते के बारे में हम बात करते हैं, यानी कि 7 दिनों में KGF चैप्टर 1 ने कितना बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था हिंदी में भी और पूरे इंडिया में भी। तो पूरे इंडिया में Pushpa फिल्म ने लगभग एक सौ बावन करोड़ रुपए की कमाई की थी, लेकिन KGF चैप्टर 1 ने यहां पर 123 करोड़ रुपए की कमाई की है पूरे इंडिया में लगभग एक हफ्ते में। और यहाँ पे अगर हिंदी की बात करें हम, तो हिंदी में Pushpa फिल्म ने लगभग 27 करोड़ रुपए की कमाई की है एक हफ्ते में, और यहाँ पे KGF चैप्टर 1 ने 27 करोड़ 30 लाख रुपए की कमाई की है। तो कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, सुपरस्टार Yash अभी भी आगे हैं एक हफ्ते की कमाई के मामले में। लेकिन बात करें आठवें दिन की, तो आठवें दिन पूरे इंडिया में फिल्म ने लगभग 5 करोड़ 60 लाख रुपए की कमाई की थी। नौवें दिन यानी कि सैटरडे को फिल्म ने 8 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई की थी और फिल्म ने 10वें दिन यानी कि संडे को 11 करोड़ 30 लाख रुपए की कमाई की थी। ये हो रही है KGF चैप्टर 1 के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, जो कि साल 2018 में रिलीज हुई थी। तो पूरे इंडिया में लगभग एक सौ सैंतालीस करोड़ रुपए के आसपास की कमाई कर चुकी थी फिल्म KGF चैप्टर 1, यानी कि 10 दिनों में एक सौ सैंतालीस करोड़ रुपए KGF चैप्टर 1 ने अपने अपने 10 दिनों में कमाए थे, पहले 10 दिनों में। और यहाँ पे अगर हम बात करें Pushpa के कलेक्शन की, तो Pushpa का कलेक्शन लगभग 170 करोड़ रुपए के आसपास हो रहा है। तो फिल्म में की कमाई में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, 3 साल का फ़र्क रिलीज़ होने में है और हिंदी में भी ये फिल्म ताबड़तोड़ कमाई कर रही है। लेकिन दोस्तों, आपको KGF चैप्टर 1 या फिर Pushpa, दोनों फिल्मों में कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा पसंद आई है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा।